खरगोन जिले के टांडा वरूट शेत्र में आदिम जाती सेवा सहकारी समिती वरूट की वार्षिक साधारन सभा की बैठक का आजन किया गया जिसके अंतरगत संस्था प्रवंधक राधिशाम्यादों ने वार्षिक लेखा जोका प्रस्तुत किया साथ ही बैठक के आरंब से ही किसानों में बीमा राशी को लेकर काफी आक्रोश था जहां शेत्र के क्रशकों ने गतवर्ष बीमा की राशी कटने के बाद भी बीमा नहीं मिलना और वर्तमान वर्ष में मिर्ची के बीमे की राशी का बीमा नहीं काटना और क्रशकों को सुषन नहीं देने के संबन में अपना विरोध दर्ज कराया जहां सहकारी समीती ने प्रसासक के रूप में अरुन कुमार पांडे खरगोन को न्यूक्त किया था उन्हें भी क्रशकों ने खुब खड़ी-कोटी सुनाई और बैठक का विरोध किया बरूर से रामेश्वर कुम्राव इस वर्से बीमा की राशी किसानों को मिले है पर बरूर के किसानों को राशी नहीं मिली है क्या नाम है सब्सक्राइब राशासक मोदे ने इनको सुच्छ के लिए आम समा में प्रबंदब को अखरज किया गया था इसमें प्रबंदब नहीं देखी गई कि बेजी कि बेजी कि बेजी मेरे पूछी आपने जाप्तिंग में को क्या लिखे दिया को कि अधिम जाती सुच्छता द्वारा किसानों का अब तक बिमा नहीं करा गया इस संबंदम क्या कह रहा है आप आदिम जाती कि दोसी शाकारी सस्ता की जो प्रशाशक मोद है या पर जो भी यहां पर कर्मचारी मोद हैं किसानों को लेकर गंभी रूप से कारिरत नहीं है पुर्व वर्स में हमारे भीमें नहीं किये गए थे और जिस सम्बंद में यहाँ पर जो भी प्रबंदक मोहदय थे और बेंक मेनेजर था दोनों को दोसी प्रशाशक मोहदय यहों हमें के क्रशकों के द्वारा पुर्व वर्स में दोसी तेराया गया था परन्तु आज दिना के लिए कर रहा है परन्तु वर्तमान में यहां पर जो प्रसाशक मोहते आएं वहां पर लिखने को कुछ तयार नहीं है और बेंक मेनेजर की आज एक्षे मोहती है पर उनको पुर्व में सुटना दी गई है वह फिर भी आनुपस्तित देहां पर हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना पुले